नमस्कार। Why do doctors prescribe Ecosprin in pregnancy? अधिकतर पेशेंट्स, हमारे पेशेंट्स भी जब हम इकोस्प्रिन प्रिस्क्राइब करते हैं वो हमसे ज़रूर ये चीज़ पूछते हैं कि मैडम हमें तो बीपी है नहीं, तो आपने इकोस्प्रिन क्यों प्रिस्क्राइब किया? आज मैं क्लियर करना चाहती हूँ कि Ecosprin is not an anti hypertensive. अगर आपको बीपी प्रेगनेंसी में है तो आपको बीपी के मेडिकेशन सेपरेटली प्रिस्क्राइब किया जाएगा। इकोस्प्रिन के क्या फ़ायदे हैं, आज हम उसके बारे में बात करेंगे। आखिर इकोस्प्रिन है क्या? इकोस्प्रिन एक ड्रग है जिसको हम blood thinner भी बोलते हैं। सो, वो गाढ़ा ब्लड को पतला कर देता है। ये पतला कैसे करता है? क्योंकि वो प्लेटलेट प्लग फॉर्मेशन को रोकता है। अब anti-platelet प्रॉपर्टी के साथ साथ it has anti inflammatory properties also. तो ये दोनों प्रॉपर्टी को मिला के जो नसें में ब्लड जाता है, फ्लो होता है और उसमें कभी-कभी प्लेटलेट प्लग फॉर्मेशन से रुकावट होती है, इकोस्प्रिन के खाने से ये रुकावटें नहीं होती हैं और ब्लड फ्लो बहुत नॉर्मल रूप से जाता है। अब इसके क्या फ़ायदे हैं प्रेगनेंसी में, वो हम आपको बाद में समझाते हैं। अब इकोस्प्रिन के क्या-क्या डोजेज हैं। The main dose of Ecosprin was 325 milligrams, but जो हम प्रेगनेंसी में यूज़ करते हैं it is a baby Ecosprin dose और अ लो डोज एस्पिरिन, जो 75 मिलीग्राम्स से 81 मिलीग्राम्स के डोजेज के स्ट्रिप्स में आती हैं। इकोस्प्रिन के प्रेगनेंसी में क्या फ़ायदे हैं? अब इकोस्प्रिन प्रेगनेंसी में हम इसलिए लिखते हैं क्योंकि ऐसे कुछ कंडीशंस हो जाते हैं जहाँ पे जो ब्लड सर्कुलेशन में डिफेक्ट होती हैं। अब आप सभी को ये पता है कि बेबी को ब्लड कहाँ से मिलता है? प्लेसेंटा या आवल से मिलता है। ये आवल या प्लेसेंटा को ब्लड कहाँ से मिलता है? मैटरनल साइड से, मतलब मदर से। मदर से जो सप्लाई होती है प्लेसेंटा को, वो नसें को हम स्पाइरल आर्टरीज बोलते हैं। ये स्पाइरल आर्टरीज में कभी-कभार कुछ ऐसी रुकावटें आ जाती हैं जिससे ऑक्सीजन, न्यूट्रिशन और ब्लड सप्लाई बेबी को धीरे-धीरे प्रेगनेंसी के 9 मंथ्स में कम होता जाता है। इकोस्प्रिन का यही रोल है। 12 टू 13 वीक्स के बीच में प्राकृतिक रूप से ऐसे डेवलपमेंट ऑटोमेटिकली होता है जिससे ये स्पाइरल आर्टरीज के जो लूमन का डायमीटर होता है वो थोड़ा सा डायलेट होता है। ये डायलेटेशन इसलिए होता है ताकि इवन इन नाइन्थ मंथ जब लेबर पेन्स शुरू होता है एंड यूट्रस कॉन्ट्रैक्ट होता है तब भी पर्याप्त रूप से बच्चे को ऑक्सीजन और न्यूट्रिशन मिलता रहे।
अब अगर किसी भी कारण से फॉर एनी रीज़न ये नॉर्मल प्राकृतिक डेवलपमेंट्स नहीं हो पाता है तो ऐसे आर्टीरियोल्स में ब्लॉकेजेस आता है जिसके कारण खून और न्यूट्रिशन, ऑक्सीजन, सर्कुलेशन कम होती है। तो ऐसे पेशेंट्स में जब हम इकोस्प्रिन देते हैं तो प्लेटलेट प्लग फॉर्मेशन नहीं होता है, जिसके कारण अच्छा फ्लो रहता है and to some extent Ecosprin lumen को भी डायलेटेड रखता है। So this is the role of Ecosprin in pregnancy. चलिए अब देखते हैं कि इकोस्प्रिन देने के इंडिकेशंस क्या हैं। अब इकोस्प्रिन कुछ कंडीशंस में एविडेंस बेस्ड हम देते हैं because we know that the results are going to be very good. कुछ इंडिकेशंस ऐसे होते हैं जो एविडेंस के अनुसार इतने रिजल्ट्स नहीं हैं, बट फिर भी हम देते हैं। सब पहले कैटेगरी के बारे में बात करते हैं। अगर हम 100 मरीजों को लेते हैं जिनको प्रेगनेंसी में बीपी है और हम इनको दो ग्रुप में डिवाइड करते हैं, 50-50 के ग्रुप में, एक ग्रुप में अगर हम इकोस्प्रिन देंगे और एक ग्रुप में इकोस्प्रिन नहीं देते हैं, तो जिस ग्रुप में हम इकोस्प्रिन देते हैं उनका प्रेगनेंसी आउटकम सक्सेसफुल होना ज़्यादा रहता है इकोस्प्रिन के ग्रुप में than compare to that group जिसमें इकोस्प्रिन हमने नहीं दिया है। तो इसका मतलब ये है जिस ग्रुप में हमने इकोस्प्रिन नहीं दिया और उनको बीपी प्रेगनेंसी में रहा, उन लोगों में कॉम्प्लिकेशंस के रेट ज़्यादा थे। तो एविडेंस सेज that अगर आपको प्रेगनेंसी में बीपी है या आपको प्रीवियस प्रेगनेंसी में बीपी था या इस प्रेगनेंसी में आपको ऐसे रिस्क फैक्टर्स हैं जिससे आपको बीपी हो सकता है या आपको थ्रोम्बोफीलिया के डिजीज़ है, दैट मीन्स हेरिडिटरी से ही आपका ब्लड गाढ़ा है, तो ऐसे कंडीशंस में Ecosprin will help you in pregnancy. अब दूसरा ग्रुप देखते हैं जिसमें एविडेंस ज़्यादा नहीं है। सबसे number one, recurrent pregnancy loss. अगर आपका बार बार एबॉर्शंस हुआ है तो हम इकोस्प्रिन ज़रूर देते हैं। अगर आपको प्री टर्म लेबर हुआ है, दैट मीन्स समय से पहले डिलीवरी होने का चांसेस अगर इस प्रेगनेंसी में है तो भी हम इकोस्प्रिन ऐड करते हैं। अगर आपका बेबी का ग्रोथ स्लो है, मतलब बच्चा तो ठीक है, लाइकर भी ठीक है, लेकिन फॉर सम रीज़न बेबी का growth is less than fifth percentile और लेस देन फिफ्टियथ परसेंटाइल, तो फिर हम इकोस्प्रिन शुरू करते ही हैं। अगर आपके प्रीवियस प्रेगनेंसी में स्टिल बॉर्न या इंट्रायूट्राइन डिमाइस हुआ है तो भी हम इकोस्प्रिन शुरू करते हैं। स्टिल बॉर्न का मतलब ये होता है कि डिलीवरी के प्रोसेस में बेबी को कुछ ऐसा हानि हुआ तो बच्चा रो नहीं पाया, बच्चा ज़िंदा नहीं बच पाया। और आईयूडी का मतलब ये है कि सेवेंथ मंथ के बाद एंड नाइन्थ मंथ के पहले किसी न किसी कारण से बेबी पेट में ही शांत हो गया, तो ये कंडीशंस में भी हम इकोस्प्रिन पहले से ही देते हैं। And lastly in infertility and IVF pregnancies में भी हम Ecosprin विथ और विदाउट अदर ब्लड थिनर्स देते हैं।
अब इन कंडीशंस में there is no evidence that states that अगर आप इकोस्प्रिन देते हैं तो बहुत सक्सेसफुल आउटकम्स होंगे, बट क्योंकि ये सब हाई रिस्क प्रेगनेंसीज रहते हैं, इसमें हम जब इकोस्प्रिन देते हैं तो हम यही सोचते हैं कि benefit will be more than the risks, इसलिए हम प्रिस्क्राइब करते हैं। अभी सबसे लेटेस्ट स्टडी जो हम लोग हमारे सेंटर में फॉलो करते हैं is that we do an NT scan at twelfth week. वो ट्वेल्थ वीक के स्कैन में हमें यूट्राइन आर्टरी का रेसिस्टेंस पता चलता है। अगर ये रेसिस्टेंस है और बढ़ रहा है या बढ़ने का संकेत है रिपोर्ट के आधार पे, तो फिर हम 150 मिलीग्राम्स का इकोस्प्रिन शुरू करते हैं टिल 34 वीक्स। ये स्टडी बताता है कि इससे प्रेगनेंसी के सक्सेसफुल आउटकम्स होने के चांसेस बहुत ज़्यादा है और कॉम्प्लिकेशंस के चांसेस कम है। इकोस्प्रिन कब तक दिया जाता है? इकोस्प्रिन 34 वीक्स पे हम बंद कर देते हैं। क्या इकोस्प्रिन के कुछ साइड इफ़ेक्ट्स हैं? There is only one side effect of Ecosprin which is life threatening, that is allergy or sensitivity. अगर आप एस्पिरिन से एलर्जिक हो या सेंसिटिव हो, then you can not take Ecosprin in pregnancy. आपको इकोस्प्रिन के जगह दूसरे ब्लड थिनर्स लेना पड़ेगा। Minor side effects are acidity which can be treated very easily with medicines, and Ecosprin हम बोलते ही हैं कि आपको नाइट में लेना है खाना खाने के बाद, ताकि एसिड पेप्टिक डिजीज़ कम हो। So I hope you all have understood कि Ecosprin is not a anti hypertensive medicine. मतलब हम इकोस्प्रिन देते हैं बीपी कम करने के लिए नहीं, बट बीपी से संबंधित जो भी कॉम्प्लिकेशंस हो सकता है एंड उसको प्रिवेंट करने के लिए या कॉम्प्लिकेशंस अगर होना ही है उसको आखिरी तक डिले करने के लिए हम इकोस्प्रिन देते हैं। एंड अगर आपको प्रेगनेंसी में बीपी ऑलरेडी डायग्नोस्ड है तो आपके doctor add on anti hypertensive medicine add करेंगे so that you can take that to control your BP. If you have any doubts regarding Ecosprin, please contact us. Thank you.